हेलो नमस्कार जी आप सभी का यूटूब चैनल एजूकेशन नोलिष टीवी पर हरदिक स्वागत करता हूँ कैसे आप सभी आज 21 जनवरी 2024 सुबह सुबह ही मोधी सरकार ने गरीब परिवारों को बहुत दीज़ जवरदस्त राहत परदान की है जी हाँ मोधी सरकार ने इनको माला माल करने का जो वाइदा है यानि कि जो गारंटी आपको दी थी 2023 में उस गारंटी को निभाया है कान खोल कर सुलनों किन किन को माला माल मोधी सरकार आज करने वाली है क्या क्या बड़े ऐलान किये गए है अगर आप एक गरीब परिवार से हैं वीडियो का न तक देखे किस परकार से आपको आज ये जो तोफ़े हैं ये दिये जा रही है किन परिवारों को मोधी सरकार हर साल 12,000 रुपए देने वाली है वही महिलाओं की बात करें तो महिलाओं के बैंक अकाउंटों में सीधे तोर पर 80,000 रुपए डालने का काम किया जाएगा आज जी हां उसके साथ साथ मैं आपको बताऊंगा प्रधान मंतरी गरीब कल्यान आनि योजिना में आपको 5 किलो गिराम चीनी उपलब्द करवाई जाएगी आज से ही उसके साथ साथ स्मार्टपोन योजिना 2024 से लौंच कर दी गई है किन किन को स्मार्टपोन बिलकुल मुफ्त में दी जा रही है ये आपको इशी वीडियो के माद्यम से बताएंगे बिजली को उपर बड़ी खबर आ रही है बिजली सरकार ने एक बार फिर से सस्ती की गई है किन किन राज्जों में आपको इसका फाइदा मिलेगा किन लोगों को फाइदा मिलेगा ये आप इस वीडियो के माद्यम से जानेंगे अंतक देखे वीडियो को वीडियो को लाइक नहीं के तो वीडियो को लाइक करेंगे उससे पहले अपने गाउं सहर राज्य का नाम बताएंगे कहां से वीडियो देख रहे हैं ताकि आपके गाउं सहर राज्य से जुड़ी जानकारी आप तक सबसे पहले पहुचे आप सबी को मैं बता दूँ लोक सबात चुनाओ 2024 को देखते हुए मोधी सरकार लगातार एक्सन में है और दो अंतिम बजट है वो भी मोधी सरकार लेके आने वाली है उसमें भी कापी साधा गरीब परिवारों को राहत परदान करने की खबरा रही है सबसे वहले मैं आपको बताऊंगा रासनकार जो है अगर आपकी पास बना हुआ है पीला या फिर गुलाबी तो अब महिलाओं को जी हाँ परते एक महिला को अब 80,000 रुपे मोधी सरकार दे रही है आप सबी को मैं बतादू गाए भैस यूजना 2024 को लॉंच कर दिया गया है अगर कोई भी महिला गाए भैस पालने के सोकीन है वह अगर गाओं में रहती है अगर सहरों में रहती है कहीं भी रहती है उनकी उम्र 18 वर्षे 69 वर्ष के बीच में है तो वो इस फोरम के लिए 80,000 रुपे उसको आज से ही उनके बैंक अकाउंटों में दिये जा रही है कंडिशन यहीं है कि उनके पास रासन काड होना चाहिए पीला या फिर गुलाबी 80,000 रुपे आपको दी जा रहे जिसमें आपको 50,000 रुपे ही सरकार को वापिस करने है 30,000 रुपे की इसमें आप कुछ वयवसाई करना चाहती है अपने को आगे बढ़ाना चाहती है उन सभी के लिए खुशकबरी है उसके साथ मा आपको बता दूँ मोधी सरकार ने एक और सबसी बड़ा ऐलान करते हुए कहा है कि जिनके पास जिहां बीपियल का रासन काड है उनको अब हर महीने 5 किलो किलो गिराम जो चीनी है वो उपलब करवाई जाएगी और यह जो चीनी है परतेग रासन काड पर 5 किलो गिराम मिलने वाली है चाहे आपका पीला रासन काड हो चाहे आपका गुलाबी रासन काड हो आपको 5 किलो गिराम चीनी आज से ही मिलने वाली है और यह तीन से चार र रुपे के बीच में चले हुए हैं लगातार चीनी की जमा खोरी पर भी मोधी सरकार की नजर है और भई अब बीपील पर चीनी देखर के मोधी सरकार गरीब परिवारों को राहत वर्दान करने जा रही है अगले बड़ी ख़वर के बात करेंगे सरकारी एक और योजना लॉंच कर दी गई है स्मार्टफोन योजना दोहजार चोवीस जी हाँ दोहजार तेहिस में भी मोधी सरकार ने एक गुशना करते हुए का ताकि हम गरीब परिवारों को एक-एक स्मार्टफोन बाटेंगे ललायन की राम मंदिर के उदगाटन से पहले ही मोधी सरकार आपको एक तोफ़ा देने जा रही है स्मार्टफोन योजना दोहजार चोवीस को लॉंच करने जा रही है आपको मैं बता दू जिनके पास वीला या गुलाबी रासनकार है उन परिवारों के पास कभी भी अगर उन्होंने स्मार्टफोन देखा ही नहीं था कौन सी योजना आ जाती थी कौन सी चली जाती थी उन्हें पता ही नहीं चलता था स्मार्टफोन के माध्यम से वे सरकार योजना ओपर नजर रखेंगे सरकार ने अब स्मार्टफोन देने का जो गोशना है वो कर दी है वह से ऐ लगातार परियास किये जा रहे थी कि मोधी सरकार ये जो स्मार्टफोन है ये महिलाओं को दे लेकिन अब महिलाओं को ना दे करके एक परिवार के एक सदस्य चाया महिला हो चाय पुरूस हो उसको ये जो स्मार्टफोन है ये दिया जाएगा बहुत बड़ी ख़बर उसके सा कार ने एक बड़ा फैसला लेते हुए का है कि आने वाले दिनों में आपको किसान सम्मान निदी के जो किस्ते हैं उसमें डबल यानि की भी हम बात करें अगर आपको 2000 रुपे किसान सम्मान निदी की किस्त मिलती थी तो आप आपको 4000 रुपे किसान सम्मान निदी की किस्त मिल अंत्रिम जो बजट है उसमें मोधी सरकार 12,000 रुपे किसान सम्मानी थी कि जो रास्ती है उसको बढ़ा सकती है बहुत बड़ा फैशला ले सकती है इस पर भी और किसानों को गरीब परिवारों को इससे राहत परदान की जाएगी अगली बड़ी खबर की बात करेंगे सरकार एक और बिजली को लेकर फैशला लेने वाली है जी हाँ आपको मैं बता दू बिजली के जुदाम है काफी सारे राज्य में अभी भी बहुत ज़्यादा चल रही है विजली सरकार एक फैशला लेने जा रही है कि बिजली जो है वो गरीब परिवारों के जào उसके साथ मिडिल किलास परिवार को भी कम पैसें में मिले ताकि बिजली जो है उससे पहलने माले जो सामान है जो उपकरन है उसको जाद से जादा उप योग कर पाए आपको मैं मता दू मुधी सरकार ने एक फैसले लेते हुए काय कि तक्रीबन हम विजली के जिदाम है वो दो रूपए से लेकर एक रूपए जी हाँ आपको फाइदा पहुंचाने वाली आती रहेगी आप यूटूब चैनल पर बने रहे हैं यूटूब चैनल को सस्क्राइब कर लें चैनल मुधी सरकार लेकिया है चैनल राजी सरकार लेकिया है सभी की जानकारे आपको सब से पहले मिलती रहेगी वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद भगवान करें आप सभी का दिन सुब रहे